कि असलाम अलेकुम वल्कुम बैक टो मैं चानल अनधर टे अनधर व्लॉग इन मा लाइफ कैसे आप सब लोग उमेद करती हूं आप सब ठीक होंगे मजे में होंगे हम भी अल्हम देला बिल्कुल ठीक ठाक मजे में तो जनाब हाज का ये व्लॉग मैंने कल संडे को बनाया था और संडे को आपको पता है बैबरस अंदर जाना दोनों जॉब करते हैं और चोटे बचे घर पे होते हैं हम लोग जाने लगे थे बाहर काफी पीने के लिए तो जिब्राइल ने बोला कि मुझे कुछ लेना है टिम होटन से तो मैंने इसको बोला तुम चली जाओ अंदर अ जाना ये बैबरस होंगे जो खरीदना खरीद के लेकर आजाओ हम मुझे बढ़ना कभी कभी हसी भी आती है मुझे लगता है कि ये टिम होटन वा लोको ना मुझे तो जरूर अपना ब्रैंड इमबैसेडर बना लेना चाहिए क्योंकि जतनी अड़र्टाइस्मेंट मैंने इनकी की है ना किसी ने भी नहीं की होगी खुद पीने जाती हूं रोज बताती हूं बचे काम करते हैं बताती हूं बचे क्या खाते हैं वो बताती हूं तो ये मेरा तो ब्रैंड इमबैसेडर बना बनता है इनका सिरियसली बहुत जादा मैंने इनको परमोट किया है लेकिन वो कहते ना कि इसमें कोई मजबूरी नहीं है क्योंकि ये मेरे दिल से मैं करती हूँ और मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये सब बताना ये जो जो चीजे मैं खाती पीती हूँ जो मुझे अच्छी लगती है वो उसके honest review आपके साथ शेयर करना मुझे बड़ा अच्छा लगता है तो अब हमने छोड़ना है जिबराहिल को घर उसके बाद हम जाएंगे काफी पीने के लिए और फिर वापिस आके मुझे आज बनानी है बर्यानी जी जनाब आज मैंने बनानी है बर्यानी क्योंकि बड़े दिनों से दिल कर रहा था रमजान के बाद मैंने अभी तक नहीं बनाई है तो बस अभी पहले चलते हैं उसको छोडते हैं घर पे ड्रॉप करेंगे फिर हम निकलेंगे तो पिर हम जाएंगे खाने के लिए बर्यानी यह सामने आप बिल्डिंग देख रहे हैं ज़रा टरॉस्ट मी कि यह बिल्डिंग इन्होंने एक डेड़ महिने में इतनी बड़ी बिल्डिंग यह खड़ी हो गई है मुझे लगता था कि यह लोग जैसे जिन है यह इनसानों का काम नहीं यह जिनों का काम है seriously इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाना और यह सारा एरिया अगर आप देखें अंडर कंस्ट्रक्शन नहीं आप पता नहीं और क्या क्या बनने लगा है और यहाँ पे बिल्कुल फ्लैट था कुछ भी नहीं था यहाँ पे एक दम से इन लोगों ने वो को आगे ट्रक्स आगए जो होते हैं बड़े बड़े ट्रक्स होते हैं जो जमीन को खोते हैं सब कुछ करते करते देखते देखते हैं और थंडे मौसम में यह बिल्डिंग खड़ी कर दी है और मैं सोच जदे कि यह बिल्डिंग बनी है तो जिसके आगे उन घरों में रहते हैं जिनके भी वो घर हैं उन बिचारों को क्या पता कि कभी यहां पे इतनी उची बिल्डिंग बन चाएगी लेकिन हो सकता है यह सिर्फ मेरा मसला हो कि मुझे यह प्राइवेसी का थोड़ा जादा मैटर करता है कुछ लोगं को शाद यह मैटर ना करता हो तो मैं तो खेर अपनी आपके साथ अपिनियन शेयर कर रही थी कि मुझे बहुत अजीब लग रहा था कि इन लोग ने क्यूं इतने जादा घरों के साथ पीछ एकदम से बड़ी सी बिल्डिंग खड़ी कर दिया और अजिक यहां पर कुछ और बिल्डिंग भी बनेगी कि जगाज आता है और अभी आपे चुन्स्ट्रक्शन भी चल रही है तो देखते हैं क्या करते हैं क्योंकि इनका मुझे ये पता है कि जब एक दफ़ा का इंस्ट्रक्शन शुरू करते हैं तो इस एरिया को बिल्कुल डिवैलप करके ही ये जहान इन्थूस की चोड़ते हैं उससे पहले पहले ये जहान नहीं चोड़ते हैं तो अभी हम लोग जा रहे हैं घर घर मैंने जिब होती है तो हमने अपना हमने गाड़ियों का नाम रखे कि हमारी उबर है सारा दिन ये सड़कों पर घुमती है एक बच्चे की जॉब किसी टाइम पे है उसको छोड़ना फिर दुसे को छोड़ना फिर एक को लेना फिर दुसे को लेना मैंने कोई काम करना है तो जाना आना क बावा ने जॉब पे जाना है तो उन्होंने जारा है बचो को लेना चोड़ना यार सारा दिन हमारी गाड़ियां भलकों पे होती है अब बच चुके हैं तक रिबन पौने पांस शाम के हो चुके हैं मैं गई थी बाएर मैंने कॉफी पी वापिस आ गई अब मैं रिलाक्स बैठी हुए कभी-कभी ना इस वक्ति राइट ना थुस्ट मी कि मुझे कोई 15 मिनिट हुए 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 कोई फॉन नहीं था मेरे हाथ में कोई म्यूजिक नहीं था कोई कुछ नहीं है से डार्क कर्टन्स मैंने नीचे किया हुए तो मैं आराम से सोफर पे लेटी हुए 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 soothing effect था और मैंने ये life में शायद आज first time इस तरह से time गुजा रहा है कि मैंने phone भी उठाया था सिर्फ phone अभी उठाया एक दो minute के लिए वो भी आपको दिखाने के लिए कि शायद आप लोगों को भी इससे कुछ idea मिले और आप अपने लिए electronic से दूर बच्चों से दूर husband से दूर घर के सारे कामों से दूर सकून से बस बैठे हैं आप सिर्फ आपने ले डाउन किया हुआ है और आप लोग सिर्फ बैठ के अपने आपको वो कहते हैं सिर्फ उसको फील करके देखना आप लोग कीजेगा और फिर मुझे प्लीज बताएगा कि क्या कभी आप लोग ने ऐसा किया है हो सकता है यह मेरे लिए नहीं चीज और आप लोगों को आदत हो आप लोग करते हूं आपने लिए ऐसा मेरे पास हो यह होता है कि अगर मैं फारिक भी बैठी नहीं तो मैं म्यूजिक आउन कर लूँगी कोई टीवी शोय लगा लूँगी और नहीं तो कुछ ना कुछ चल रहा होता है मुझे बैक ग्राउंड नॉइजे अच्छे लगता है आज मैं बैठी तो मैंने पहले सोचा पर कुछ चीज लगाती है फिर मैं का नहीं बैठ जाती छोड़ देती हूं मैं लेटी तो मैं पंदना बीस मिनिट से लेटी हुई थी और फिर एकदम से मुझे ख्याल आया कि जो मैं इनहेल कर रही हूं उसको मैं फील कर रही हूं और फील करने के लिए इतना खामोश टाइम हमारे पास होता नहीं है जाना कि बाबा कि अपनी वो असाइनमेंट्स वगएरा मार्क कर रहे थे उनका सेमेस्टर का इंड है छोटे बची अपने अपने होमवर्क कर रहे थे मैं अकेली थी नीचे अपने मीन लेवल पर तो मुझे बड़ा अच्छा लगा सची मैंने का आपको मैं बता हूँ ये बड़ा ही मज़े काया मेरा एक्सपिरियंस था अब जनाब आजाते हैं वो तो होगी मेरी तो कहते हैं कि जैसे आप कोई मेडिटेशन कह रहे हो वो तो होगी बात अलग से आप यहाँ पर आप देख रहे हैं बरियानी बन चुकी है हमारी और अब मैं बना रही हूँ जिए शामी के बाब फ्राइ करने हैं मुझे साथ में राइता और प्याज मैंने पहले से काट के रखे हैं इसके साथ हम लोग सालड नहीं कहाते हैं इसके साथ हम लोग सिफ अनियन्स कहते हैं रेड अनियन्स को मैं सॉल्ट लगा कि कभी-कभी रख देती हूं कभी-कभी सिफ पानी में उसको डिप करके रख देती हूं और या एक दो दिन पहले अगर मैंने उसको रखा हो फ्रिज में तो बस वैसे ही खा लेते हैं हम लोग तो वो मैंने किया है अब हम लोग यहां पर करेंगे हमारे शामी कवाब फ्राय और बरियानी हम लोग सर्फ करेंगे क्योंकि बच्छों ने आना है थोड़ा लेट तो इसलिए थ लेटे बरियानी का वो मजा नहीं आया था सेरियसली कुछ चीज़ ना रमजान में अच्छी नहीं लगती जिसे कूल ड्रिंक्स मुझे अच्छे नहीं लगते हैं कोई भी ना कोक ना पैपसी कुछ में ने पीती उसके इलावा जैसे पुलाओ अगरा में नेका दफ़ा मना अच्छा लगा लेकिन जो एंजॉई आप उसको सेपरेटली करते हैं आम महीनों में वो रमजान में नहीं आता रमजान में उसी फूड का मज़ा आता है बस टेबल भर दो फ्राइड फूड और वो अनहल्दी चीजों के साथ और बस उसको एंजॉई कर उसको खाओ मुझे त चुकि अभी ताज़ा ताज़ा रमजान गुसरा है तो अभी तो सोच को मेरे मुझे पानी नहीं आ रहा लेकिन मुझे पता कुछ एरसे के बाद हम लोग बड़ा मिस करते हैं रमजान के फूड और रमजान की चीज़ें तो वही वाली बात जब हम उस टाइम में होते हैं तो कभी कभी हम उस चीज़ की कदर नहीं कह रहें तो हमें लग्रत हैं वीकनेस हो गई हैं बुक लग रही है प्यास लग रही हैं लेकिन जब वो ख sé को चलाकर गया रमजान तो अब आ लोग मिस करेंगे उसको यात करते हैं उसकी बरकतों को उस महिने के नहीं खास वाइब वो सिफ रमजान में ही मिलते हैं, डिजन्ट मैटर, कि आप किसी इसलामिक कंट्री में रह रहे हैं, जहां पे आजाने हो रही हैं, और उस तरह से रमजान सलिबरेट किया जा रहा है, या आप किसी भी ऐसे देश में रहते हैं, जहां पे इसको सलिबरेट नहीं किया जाता, ब तोड़ी वो बरकते जादा लगती है आज आने नमाजें और वो चीज़े डिफरेंट होती है लेकिन यह भी बड़ा मजा आता है आई मैं पता है वोई सोफर करी है उनो तो मुझे अपनी अपनी नी लग रही पता नहीं क्यों तो मैं अपको सथ अपने एक्सपिरिइन्स शेयर की है ना कि सकून से बैठने का और मुझे लगा कि मैंने बड़ा उसको फील इच्छा किया है तो मुझे वाक्षी बहुत अच्छा लग रहा था और मैं बड़ा रिलाक्स थी मुझे लगा बड़ा ही मजा है मैं कुशिश करूँगी कि एवरी डे पांच से दस मिनिट अपने लिए ऐसे जरूर निकालूं जब मैं सिर्फ अपने आपके बारे में बैट की महसूस करूं मुझे सोचना भी नहीं हो सब किसी चीज को तो चले जिन आप खाना हमारा रेडी हो चुका है अगर अच्छे लगे होंगे अगर अच्छे लगे हैं तो कल फिर वापिस आएगा मेरे चानल पर मुझे से मिलने मैं मिलते हूं आपके साथ सेम टाइम पर सेम चानल पर एक और नए व्लॉग के साथ टेक केर जी अला हाफिस